Good evening class five HolyChild School. Now पिछले दिन, पिछले हफ्ते हम लोगों ने चैप्टर फोर स्टार्ट किया था, जिसमें क्वेश्चन वन आपका होमवर्क था, आपने अच्छे से किया है। Question two, fill in the blanks with yes और no. Is two a factor of twenty six? देखो फैक्टर उस नंबर को बोलते हैं जो दूसरे बड़े वाले नंबर को पूरा पूरा डिवाइड करता है। तो अगर आप 26 को टू से डिवाइड करोगे तो टू थर्टीन ज़ा ट्वेंटी सिक्स होता है, तो ये पूरा पूरा डिवाइड करता है जिसमें रिमाइंडर आपका जीरो आता है। तो ये यस होगा आपका, ठीक है। Yes two is a factor, बस खाली यस नो लिखना है, यस लिखना है। तो आप करोगे क्या इसमें, आप डिवाइड करोगे, अगर रिमाइंडर जीरो आता है तो यस होगा, नहीं आता है तो जीरो होगा, ए, नो होगा, ठीक है ना। अगर रिमाइंडर कोई बचता है, पूरा पूरा डिवाइड नहीं होता है तो फैक्टर नहीं है। Number three, draw factor tree of the following numbers. अब फैक्टर ट्री कैसे बनाते हैं हम आपको दिखाते हैं। तो देखो जैसा नंबर थ्री का फर्स्ट वाला 48 का फैक्टर ट्री बना रहे हैं हम, तो 48 को हम लिख सकते हैं टू इंटू ट्वेंटी फोर, है ना। टू इंटू ट्वेंटी फोर तो फोर्टी एट लिख सकते हैं, टू ट्वेंटी फोर से फोर्टी एट होता है। सबसे पहले इस तरफ को एक छोटा नंबर लोगे, वन, वन को छोड़कर, टू या थ्री या फाइव ऐसे करके जिसके टेबल में वो आता हो, ठीक है। अगर ये दोनों इवन नंबर तो टू से आप ले सकते हो, ठीक है। सो टू इंटू ट्वेंटी फोर, अब देखो टू तो आपका और टूटेगा नहीं, क्योंकि टू वन जाई टू होता है, प्राइम नंबर है, अपने टेबल में आता है वो। टू क्या है, प्राइम नंबर है, अपने टेबल में आता है, उसको हम तोड़ नहीं सकते और। लेकिन ट्वेंटी फोर का हम और तोड़ सकते हैं। ट्वेंटी फोर को क्या लिख सकते हैं हम, टू ट्वेल्व ज़ा ट्वेंटी फोर। तो इसमें हम ट्वेंटी फोर को लिखेंगे, ये तो टू ये नीचे आ गया, इस ट्वेंटी फोर को हम तोड़ेंगे टू इंटू ट्वेल्व ज़ा, टू ट्वेल्व ज़ा ट्वेंटी फोर, ठीक है। फिर हम ये जो टू है ये तो नीचे आता ही रहा आपका, इसको तो और तोड़ नहीं सकते, वो सेम टू सेम कॉपी करेंगे। ये भी टू नीचे आ जाएगा, इसको और नहीं तोड़ सकते, ये भी सेम टू सेम कॉपी करेंगे हम लोग। लेकिन इस ट्वेल्व को हम फिर तोड़ सकते हैं। इस ट्वेल्व को क्या लिख सकते हैं हम, टू सिक्स आर ट्वेल्व, तो इसको लिखेंगे टू इंटू सिक्स। जब तक टूटता है कोई नंबर तब तक हम उसको तोड़ेंगे, ब्रेक करेंगे, ठीक है। तो ये आपका सेम आ गया, ये भी आपका सेम आ गया, ये भी आपका सेम आ गया। अब इस सिक्स को हम तोड़ सकते हैं, क्या कर सकते हैं, टू थ्री ज़ा टू इंटू थ्री, ये हम लिख सकते हैं।
ठीक है? तो ये हमारा, और इसका कुछ नहीं टूटेगा आपका, ब्रेक नहीं होगा। तो two into two into two, देखो टू टू ज़ा फोर, टू टू ज़ा फोर, टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन थ्री ज़ा फोर्टी एट। तो फोर्टी एट को हमने इस तरीके से प्राइम नंबर्स में तोड़ दिया। तो यही होता है इसका, इसी को कहते हैं फैक्टर ट्री। तो हम इसको लिख सकते हैं फोर्टी एट इक्वल्स टू जो आया two into two into two into two into three, forty eight, और ये सब बराबर है। इस तरीके से आपको लिख देना है, ऐसे ही आप दूसरा करोगे। ठीक है, अब लेते हैं question number five, sorry four, list the common factors of twelve and eighteen. तो फैक्टर कैसे निकालते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन में आपको दिखाया गया है। तो निकालते कैसे वाला प्रोसेस तो आपको मालूम है, वो मैं दिखा नहीं रहा हूँ, वो स्टेप आपको करना है लेकिन, ठीक है ना। तो जैसे नंबर फाइव, अ, फोर करोगे आप, फोर यहाँ बता रहा हूँ, नंबर फोर, तो आप सबसे पहले लिखोगे, तो इसमें जैसे मैंने लिखा हुआ है फैक्टर्स ऑफ ट्वेल्व, ट्वेल्व के फैक्टर्स क्या क्या है, ये है one two three four six twelve, इन सब के टेबल में ट्वेल्व आता है। और फिर बता रहा हूँ फैक्टर्स कैसे निकालते हैं आपको, क्वेश्चन वन में आपने देखा हुआ है, एटीन के फैक्टर्स आपने देखे हुए, मैं दिखाया हुआ, आपने किया हुआ भी बाकी सारा, तो वो प्रोसेस में करके दिखाना आपको। तो फैक्टर्स ऑफ एटीन, one two three six nine eight. अब देखो कॉमन फैक्टर्स मतलब कॉमन मतलब दोनों में जो एक जैसा है, देखो दोनों में वन एक जैसा है, है कि नहीं, वन एक जैसा है, टू दोनों में आ रहा है, थ्री दोनों में आ रहा है, और दोनों में सिक्स आ रहा है। तो जो जो कॉमन होगा वो सारा वही आपका आंसर है, वही सारे कॉमन फैक्टर है। क्लियर? अब आपका नंबर फाइव, राइट द, आपसे पूछा गया है write the first four multiples of the given numbers. कुछ नहीं करने से वन से लेकर फोर तक टेबल लिखना उस नंबर का जो नंबर दिया हुआ है। जैसे ए वाला हम लिखेंगे तो पहले चार मल्टीपल क्या होंगे, थ्री, अ, थ्री के, three into one equals to three, एक हो गया। दूसरा क्या होगा, three into two is equal to six हो गया, ये दूसरा हो गया। तीसरा three into three is equal to nine हो गया। चौथा थ्री इंटू फोर, जो नंबर है उसी के टेबल का वन से लेकर फोर तक, थ्री फोर ट्वेल्व, तो थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व ऐसे ही आप कर देना, ये चार हैं। इसी तरीके फोर का जब करेंगे, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर वन सिक्सटीन, बस पहले वन से चार तक मल्टीप्लाई। ठीक है, अब देखो नंबर सिक्स है, find the first two common multiples of the given numbers. पहले दो कॉमन मल्टीपल्स आपको लिखने हैं। तो कैसे करेंगे हम लोग, कैसे करेंगे देखो, एक बता रहा हूं मैं आंसर सिक्स फर्स्ट पार्ट बता रहा हूं मैं। आप सबसे पहले मल्टीपल्स ऑफ मल्टीपल्स ऑफ टू लिखोगे, यानी टू के मल्टीपल, टू का टेबल, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, टेन, ट्वेल्व, फोर्टीन हो गया, सिक्सटीन हो गया, एटीन हो गया, ट्वेंटी हो गया, ट्वेंटी टू हो गया, ट्वेंटी फोर हो गया, ट्वेंटी सिक्स हो गया, ट्वेंटी एट हो गया। जगह छोड़ दो आप, ठीक है ना, जगह छोड़ दो कुछ और लिखने के लिए। इसी तरीके से आप लिखो मल्टीपल्स ऑफ दूसरा जो नंबर दिया, मल्टीपल्स ऑफ, मल्टीपल्स यानी टेबल थ्री, थ्री का टेबल हम लिखेंगे, थ्री हो गया, थ्री टू सिक्स हो गया, nine, twelve, fifteen, eighteen, eighteen, twenty one, twenty four, twenty four के बाद आपका ट्वेंटी सेवन, थर्टी, ठीक है, नहीं कुछ लिखा। अब देखो इसमें हम लिखेंगे, अब क्या फर्स्ट क्या पूछा इसमें, फर्स्ट टू कॉमन मल्टीपल्स, पहले दो मल्टीपल्स जो कॉमन है। So first two common multiples, multiples of two and three are. अब देखते हैं कि कुछ कॉमन आ रहे हैं कि नहीं। देखो क्या कॉमन आ रहा है कि नहीं देखते हैं। अब देखो दोनों में पहला आ रहा है सिक्स कॉमन आ रहा है, देखो सिक्स, ये गोला मैं आपको समझाने के लिए लगा रहा हूं। सिक्स के बाद दोनों में कौन एक जैसा आ रहा है, ट्वेल्व आ रहा है, इससे पहले कोई कॉमन नहीं आ रहा, बस दो ही हमको देखने, पहले दो जो सेम सेम मिल जाए, तो यानी पहले दो कॉमन मल्टीपल्स टू और थ्री के क्या है, सिक्स एंड ट्वेल्व, खलास, बस इतना ही आपका आंसर है। Question number seven, fill in the blanks with yes और नो। इज थर्टी सेवन डिविजिबल बाय फाइव? क्या थर्टी सेवन फाइव से डिवाइड होता है? नहीं होता भाई। फाइव सेवन जा थर्टी फाइव होता है, फाइव एट जा फोर्टी होता है, पूरा पूरा डिवाइड नहीं होता है। तो आप देख लोगे, टेबल तो आने चाहिए आपको। आप पूरा डिवाइड होता तो यस, अगर नहीं होता तो नो, बस इसमें कुछ प्रोसेस करने की जरूरत नहीं है। तो ये सारे जो है आप थ्री से लेकर सेवन आप कर लोगे अच्छे से। Thank you very much.